हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे जो Haryana से रिलेटेड जितने भी अभिलेख और जो शिलालेख हैं, जिनके बारे में आज तक क्वेश्चन पूछे गए हैं, वो भी हम पढ़ेंगे, क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। इसके अलावा जो कुछ अलग उनसे रिलेटेड जो फैक्ट्स हैं उनको हम देखेंगे, और जो नए अभिलेख और शिलालेख हैं जिनसे रिलेटेड क्वेश्चन आ सकते हैं आपके आने वाले एग्जाम्स में, तो उनसे रिलेटेड आज के इस वीडियो होगा हमारा। इसमें हम तकरीबन सभी जो भी इम्पोर्टेंट शिलालेख और अभिलेख हैं उनको कवर करने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों, आपसे एक रिक्वेस्ट है, आप ज़्यादा से ज़्यादा इन वीडियोज़ को शेयर कीजिए और चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए ज़रूर ही। आज के इस वीडियो की पीडीएफ आपको नहीं मिल पाएगी फ्रेंड्स, हो सकता है आपको कल या परसों तक इसके जो क्वेश्चन बनते हैं, जितने भी क्वेश्चन, उनकी जो पीडीएफ है वो आपको प्रोवाइड करवा दी जाए। वैसे आप साथ के साथ नोट कर सकते हैं, जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं उनको आप लिख सकते हैं अपनी नोटबुक में। हम तकरीबन जितने भी इंपॉर्टेंट शिलालेख और अभिलेख हैं उनको इस वीडियो में कवर कर देंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पहले मैं आपको एक क्वेश्चन दिखा देता हूं जो कि पूछा गया था लैब अटेंडेंट के जो एग्जाम हुआ था इवनिंग शिफ्ट में तीस सितंबर को, उसमें एक क्वेश्चन आया था दोस्तों, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये क्वेश्चन था दोस्तों, the earliest name of Haryana is found in origin of name Haryana is, मतलब कि जो Haryana का पुरातन नाम है इसका जो प्रारंभिक जो वर्णन है सबसे पहले किस में मिलता है, तो ये मिलता है दोस्तों जो फर्स्ट ऑप्शन है चामन जो लिखा हुआ है। कुछ भी प्रोनाउंसिएशन, ये जो एग्ज़ाम है दोस्तों इसमें जो कोई भी आपने एग्ज़ाम दिया होगा उसमें पहले ही पेज पर ये बात लिखी होती है। अगर किसी क्वेश्चन में कुछ प्रॉब्लम होती है लिखने में तो जो इंग्लिश वर्जन है उसको प्रेफरेंस दी जाएगी, उसको माना जाएगा अगर कोई भी दिक्कत होती है तो। इसलिए ये जो इंग्लिश वर्जन है उसी को बाद में प्रोनाउंसिएशन में थोड़ी दिक्कत हो सकती है, जो बाद में इसी को जो इंग्लिश वर्जन है इसी को हिंदी में कन्वर्ट करके लिखा जाता है। इसलिए आप इसको कुछ भी बोल सकते हैं, चाहे मान जो भी आपको अच्छा लगे अपने हिसाब से, लेकिन इसमें जो लिखा हुआ वो यही है। जो चौहानों का जो अजमेर है वहाँ पर एक दोस्तों अभिलेख है, वहाँ पर जो चौहानों के बारे में जो इतिहास है उसमें अर्णोराज जो चौहान राजा हैं उनके बारे में जो वर्णन मिलता है, शुरुआती जो Haryana का वर्णन है वो इसी अभिलेख में मिलता है। तो ये आप नोट कर सकते हैं, जो अजमेर अभी अजमेर म्यूजियम में, ये स्पेलिंग भी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, M U S E U M, museum की स्पेलिंग कई बार इंग्लिश में पूछ लेते हैं। तो जो अजमेर म्यूजियम है वहाँ पर जो अर्णोराज का जो अर्णोराज हैं, चौहान राजा हुए हैं जो अर्णोराज, उसमें Haryana का सबसे पहली बार वर्णन, Haryana का जो प्रारंभिक वर्णन है वो इसमें मिलता है। और उसमें कहा गया है Haryana को, ये स्पेलिंग आप देख लीजिए क्या बोलेंगे आप इसको, क्या प्रोनाउंस करेंगे वो आपके ऊपर है। ये है स्पेलिंग हरितनाग का, जो भी आप कुछ भी इसको बोले। तो ये जो अर्णोराज का जो अभिलेख है जो अजमेर म्यूजियम में रखा हुआ है, इसमें जो चौहान है जो राजा हुए हैं, जो चौहान राजा हुए हैं, ये इनका Haryana का जो प्रारंभिक वर्णन है वो इस अभिलेख में मिलता है। जो क्वेश्चन मैंने आपको दिखाया उसमें वही जो फर्स्ट ऑप्शन था वो राइट आंसर था कि वो प्रारंभिक जो Haryana का नाम है वो इनमें से किस में मिलता है। Haryana का उद्भव, तो Haryana का पुरातन नाम Haryana का नाम का जो उद्भव जो शुरुआती मिलता है वो मिलता है दोस्तों चौमान में, जो है अजमेर म्यूजियम में अर्णोराज चौहान राजा का अभिलेख। इसके बाद हम नेक्स्ट देखेंगे दोस्तों, ये आपने कई बार पढ़ा भी होगा, हरियाला। हरियाला नाम जो मिलता है वो मिलता है दोस्तों स्कंद जो पुराण है उसमें Haryana का नाम मिलता है हरियाला। और इसी से रिलेटेड एक और जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो जो स्कंद पुराण में कुरुक्षेत्र को क्या कहा गया है, क्या नाम था कुरुक्षेत्र का, क्या वर्णन मिलता है स्कंद पुराण में, तो आप नोट कर सकते हैं कुरुक्षेत्र को इसमें कहा गया है हरि क्षेत्र, ये आप नोट कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट है हमारा मोहम्मद बिन तुगलक। इसमें हम दोस्तों केवल जो अभिलेख है उन्हीं से रिलेटेड बातें कर रहे हैं, इसलिए ज़्यादा डिस्कशन नहीं कर रहे, तो आप नोट डाउन कर सकते हैं क्योंकि अभी हमारे पास टाइम नहीं है इतना पूरी हिस्ट्री पढ़ने का, काफ़ी लंबा टॉपिक हो जाएगा अगर हम इसको कवर करने जाएंगे, तो इसलिए मैंने जो अलग से इसमें से निकाले हैं अभिलेख और शिलालेख जिनसे रिलेटेड क्वेश्चन अभी तक आ चुके हैं या आने वाले एग्जाम्स में आ सकते हैं या रिपीट हो सकते हैं, जो इंपॉर्टेंट हैं काफ़ी, उन्हीं को हम डिस्कस करेंगे। तो जो दिल्ली म्यूजियम है वहाँ पर रखा हुआ है मोहम्मद बिन तुगलक का जो अभिलेख है, मोहम्मद बिन तुगलक का तेरह सौ अट्ठाईस एडी का, उसमें Haryana को क्या कहा गया है, उसमें क्या वर्णन मिलता है, ये बातें आपसे रिवर्स भी पूछ सकते हैं। ये मिल सकता है आपको कि Haryana को पृथ्वी पर स्वर्ग किस में कहा गया है, किस अभिलेख में Haryana को पृथ्वी पर स्वर्ग कहा गया है, तो मोहम्मद बिन तुगलक का जो अभिलेख है उसमें वर्णन मिलता है Haryana heaven on earth where lies the city Delhi का। ये इस जो अभिलेख है इसमें ये लाइन आपको मिलेगी, मतलब कि जो Haryana है, Haryana वो है पृथ्वी पर स्वर्ग और जहाँ पर है एक शहर दिल्ली का। तो ये मोहम्मद बिन जो तुगलक हैं इनका जो अभिलेख है तेरह सौ अट्ठाईस एडी का, इसमें Haryana को कहा गया है पृथ्वी पर स्वर्ग, Haryana को पृथ्वी पर स्वर्ग बताया गया है मोहम्मद बिन तुगलक के जो अभिलेख है उसमें ये स्पेलिंग है जो वर्णन इसमें मिलता है। इसके बाद जो अगला हम देखेंगे अभिलेख वो है दोस्तों स्टोन अभिलेख है ये, मतलब कि पत्थर पर लिखा हुआ है, शिलालेख जिसको बोलते हैं। बोहर, बोहर शिलालेख, बोहर आपने नाम भी सुना होगा, रोहतक में है स्थल बोहर। तो इसमें Haryana का क्या नाम मिलता है? तो इसमें नाम मिलता है Haryana का दोस्तों Haryanagk. ये आप नोट कर सकते हैं, बोहर शिलालेख कहाँ से मिला है? रोहतक से। इसमें Haryana का नाम क्या मिलता है? Haryanagk. और ये किसके काल का है ये भी आप नोट कर सकते हैं, तेरह सौ सैंतीस विक्रमी संवत, बलबन, बलबन के काल का है ये शिलालेख। ये बातें आप नोट कर सकते हैं। इसमें Haryana का नाम है Haryanagk, बलबन के काल का है और ये मिला है बोहर शिलालेख रोहतक से। तो ये तो दोस्तों चार हो चुके हैं हमारे। अगला जो अभिलेख हम देखेंगे वो है दोस्तों पालम बावली अभिलेख। पालम बावली अभिलेख है दोस्तों। इसमें Haryana के बारे में क्या नाम मिलता है, क्या मिलता है इसमें? तो ये लगभग सेम ही नाम है, Haryanagk इसमें कहा गया है, लेकिन इसमें कहा गया है कि जो Haryanagk है वो बना है भगवान हरि से, भगवान हरि से करप्ट होकर बना है Haryanagk. और ये है दोस्तों अभिलेख, ये भी बलबन के काल का है, 1280 एडी। पालम बावली अभिलेख। ये इसके बारे में भी दोस्तों क्वेश्चन आ चुका है। क्वेश्चन क्या आया था वो मैं आपको बता देता हूँ कि तोमरों का शासन Haryana में चौहानों ने ख़त्म कर दिया, ये किस अभिलेख में वर्णन मिलता है? ये क्वेश्चन पूछा गया था कि तोमरों का शासन Haryana में चौहानों ने ख़त्म कर दिया, ये आप नोट कर सकते हैं। तो किस में ये वर्णन मिलता है? ये है दोस्तों पालम बावली, तोमरों ने, तोमरों का जो शासन था, जिन्होंने जो ऊपर हमने डिस्कस किया था, दिल्ली का जो शहर है वो तोमरों का द्वारा ही बसाया गया था, जो वर्णन मिलता है मोहम्मद बिन तुगलक के काल का, उसमें। तो तोमरों का जो शासन था वो किसने ख़त्म किया? वो किया है दोस्तों चौहानों ने, चौहानों ने किया। तो ये किस में वर्णन है तो ये आप नोट डाउन कर सकते हैं, पालम बावली जो अभिलेख है उसमें ये वर्णन मिलता है। और ये क्वेश्चन दोस्तों पूछा जा चुका है HSSC के एग्जाम में, ये आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दोबारा भी अगर रिपीट होता है तो काफ़ी फ़ायदा होगा आपको, इसलिए आप अपनी नोटबुक में नोट डाउन कर लीजिए इसको। इसके बाद नेक्स्ट है दोस्तों, ये तो आपने कई बार पढ़ ही लिया होगा कि जो महाभारत काल है इसमें Haryana को क्या कहा जाता था। ये आपको कई बार बुक्स में कई बार क्वेश्चन भी आ चुका है। जो बहुत धानक के Haryana को कहा गया है, मतलब कि हरित क्षेत्र जहाँ पर काफ़ी प्रचुर मात्रा में अनाज और की प्रधानता होती थी, इसलिए यहाँ इसको महाभारत काल में बहुधान्यक कहा गया है।
इसके बाद नेक्स्ट है, एक इतिहासकार रहे हैं बुद्ध प्रकाश, इनका, इनके अनुसार जो Haryana है वो करप्ट होकर बना है अभिरियाना से, अभिरियाना, अभिरियाना से करप्ट होकर बना है Haryana, जो किस पर मेनली बेस्ड था, अभिर, अभिराज, जो कि यहाँ पर एक मुख्य जो प्रोमिनेंट ट्राइब होता था, जो यहाँ का कबीला होता था मुख्यतः अभिर राज जिसको बोलते थे, उसी से बना है अभिरियाना। तो ये किसने, किसके द्वारा वर्णन है, ये है एक हिस्टोरियन हुए हैं बुद्ध प्रकाश, इनकी जो पुस्तक है उसमें ये वर्णन मिलता है। इसके बाद नेक्स्ट है, दो जो इंस्क्रिप्शन मिले हैं दोस्तों, लाओस और कंबोडिया जो देश हैं, एशियाई ही देश हैं, आपको पता होगा, लाओस और कंबोडिया थाईलैंड के पास है लाओस और कंबोडिया। जो मंदिर होता था सब पहले अंकोर वाट जो सबसे बड़ा मंदिर होता था कंबोडिया देश में। तो जो Haryana के लोग हैं जो माइग्रेट करके गए हैं यहाँ पर, ये वर्णन किसमें मिलता है, लाओस और जो प्राण विहार, ये आप नोट कर सकते हैं, प्राण विहार जो अभिलेख है वो कहाँ से मिला है, तो ये मिला है दोस्तों कंबोडिया जो देश है वहाँ से ये अभिलेख प्राप्त हुआ है, जिसके अनुसार जो लोग हैं Haryana के माइग्रेट करके यहाँ पर गए थे। और जो लाओस अभिलेख मैंने आपको बताया, ये दोनों ही देश हैं अलग अलग, लाओस और कंबोडिया। तो जो लाओस अभिलेख है उसमें एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनता है, वो आप नोट डाउन कर लीजिए। वो ये है कि महातीर्थ की स्थापना जो कुरुक्षेत्र है उसको बोला गया है महातीर्थ, कुरुक्षेत्र को बोला गया है महातीर्थ। इसको क्या बोला गया है दोस्तों, महातीर्थ की स्थापना कुरुक्षेत्र में की गई। ये किस अभिलेख में वर्णन मिलता है, ये क्वेश्चन आप लिख लीजिए। तो लाओस जो अभिलेख है उसमें ये वर्णन मिलता है। इसके बाद हम पढ़ेंगे दोस्तों मिहिर भोज का जो पिहोवा अभिलेख है। मिहिर भोज के कई सिक्के भी मिले हैं दोस्तों, अभिलेख भी मिले हैं, जिनके अनुसार जो घोड़ों का जो कारोबार होता था वो यहाँ पर होता था जो पेहोवा में। तो ये किस अभिलेख के द्वारा वर्णित है, किस अभिलेख में ये वर्णन मिलता है, तो जो मिहिर भोज का अभिलेख है आठ सौ बयासी एडी का, इसमें ये वर्णन मिलता है कि यहाँ पर होता था जो पेहोवा जो कुरुक्षेत्र में है वर्तमान में, वहाँ पर घोड़ों का व्यापार होता था। ये मिहिर भोज का जो पेहोवा अभिलेख है उससे वर्णन मिलता है। और ये प्रतिहार राजा हुए हैं, जो प्रतिहार शासक हुए हैं मिहिर भोज।
इसके बाद दोस्तों आते हैं जो एक क्वेश्चन आ चुका है, आ सकता है आपके आने वाले एग्जाम्स में, वो है मिहिर भोज के बाद में जो शासक हुए हैं प्रतिहार राजा महेंद्रपाल, जो महेंद्रपाल हुए हैं और जो इनके टाइम का जो पिहोवा अभिलेख हमें मिला है 890 से 910 के लगभग एडी का जो अभिलेख प्राप्त हुआ है पिहोवा से, उसमें वर्णन मिलता है पहली बार तोमरों का। जो तोमर जो किसके सामंत होते थे, प्रतिहार जो राजा हैं उन्हीं के फ्यूडिल फ्यूडिल फ्यूडलिज्म जो आपने पढ़ा होगा तो टर्म ही ऐसी है, फ्यूडलिज्म बोलते हैं दोस्तों सामंतवाद को। सामंतवाद क्या होता है ये मैं आपको एक बार थोड़ा शॉर्ट में समझाने की कोशिश करूंगा। पहले जो राजा होते थे दोस्तों, काफ़ी बड़ा उनका मतलब कि क्षेत्र हो जाता था जिस पर उनको शासन करना होता था, तो इसलिए वो क्या करते थे, वो उसके जो छोटे जो उनको अंदर उस क्षेत्र में राजा होते थे उनको कुछ क्षेत्र दे देते थे कि वो उस पर राज करें और वहाँ पर जो खेती है वहाँ से जो टैक्स है वो इकट्ठा करें। इसके बदले में उनको एक चीज़ करनी होती थी, जब भी उस राज्य पर कोई लड़ाई होती थी वो तो उनकी जो सेना रखनी होती थी, जो ये सामंत होते थे ये अपने पास एक सेना रखते थे, वो उस मदद की जो राजा होता था उसकी मदद करनी होती थी इनको। तो ये जो प्रथा थी इसको बोलते हैं सामंतवाद या जागीरदार भी बोल देते हैं। तो ये सामंतवाद जो तोमर थे ये प्रतिहारों के सामंत थे, ये वर्णन किस में मिलता है? अगर आपसे ये पूछा जाए तोमर प्रतिहारों के जागीरदार थे, सामंत थे, ये वर्णन किस में मिलता है? तो महेंद्रपाल का जो पिहोवा अभिलेख है उसमें ये वर्णन मिलता है। महेंद्रपाल प्रतिहार जो राजा हुए हैं उसमें ये वर्णन हमें मिलता है 890 से 910 एडी का। इसके बाद दोस्तों इसी से रिलेटेड एक क्वेश्चन है, आपके जो HSSC के एग्जाम्स हुए हैं उनमें ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, तो उसको हम डिस्कस करेंगे। जो क्वेश्चन था दोस्तों वो था कि जो प्रतिहारों के जागीरदार गोगा ने प्रथदका में कौन सा मंदिर बनवाया, किस भगवान का मंदिर इन्होंने बनवाया? तो इन्होंने विष्णु भगवान के तीन मंदिर बनवाए थे यहाँ पर प्रथदका में। तो इसकी थोड़ी एक बार मैं आपको थोड़े शॉर्ट में एक बार इनकी हिस्ट्री बता देता हूँ। जो महेंद्रपाल, जो प्रतिहार, जो मिहिर भोज के बाद मिहिर भोज, उसके बाद महेंद्रपाल जो प्रतिहार राजा हैं, और इनके बाद जो शासक आते हैं कई या तीन या चार शासकों के बाद एक शासक आते हैं गोगा, बीच में जोला, वज्रता, कई शासक आते हैं, उनको हम ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे। इनके बाद जो लास्ट में जिस शासक ने ये बनवाया गोगा, और इनके तीन जो दो और जो इनके सौतेले भाई हैं, इन्होंने ये मंदिर बनवाया है प्रथदका में। भगवान विष्णु के तीन मंदिर इन्होंने बनवाए थे। ये क्वेश्चन दोस्तों as it is question HSSC द्वारा पूछा जा चुका है, इसलिए हमने इसको इस वीडियो में थोड़ा शामिल किया है। हिस्ट्री काफ़ी लंबी चौड़ी है दोस्तों, अगर हम पढ़ने लगे Haryana की भी बुक्स में कम ही मिलती है हमें, लेकिन जो आपके आने वाले एग्जाम्स होंगे, जो पहले जो टाइम था शुरुआत में जब HSSC ने जो है haryana gk एग्जाम देनी शुरू की थी, उस टाइम नॉर्मली हर कैंडिडेट ये बोलता था कि मैं 25 में से 20 या वो ले ही लूँगा, लेकिन अब जो डी ग्रुप है हो सकता है उसमें आप थोड़े अच्छे नंबर ले भी लें, लेकिन जो ग्रेजुएशन लेवल के एग्जाम्स हैं उनमें Haryana लेवल का भी जो जीके का जो लेवल है वो भी आपको अच्छा लेवल देखने को मिलेगा। ये बात मैं आपको बता देता हूँ अभी से। और जो ऊपर हमने डिस्कस किया दोस्तों, जो पिहोवा शिलालेख, जो पिहोवा शिलालेख जिससे रिलेटेड हमने मिहिर भोज की जो बातें आपको बताई आठ सौ बयासी ईस्वी का जो है, उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जा चुका है दोस्तों, वो आपको बता देता हूँ। जो पिहोवा शिलालेख है उसमें किस शासक का, किस शासक से संबंधित है, तो जो पिहोवा शिलालेख है उसमें जो ऑप्शन के हिसाब से था मिहिर भोज, ये क्वेश्चन HSSC में पूछा जा चुका है। इसके बाद हम जो नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों वो है बिजोलिया अभिलेख। तो इसमें क्या वर्णन मिलता है, ये बात आपसे पूछी जा सकती है कि जो बादनक है, ये नाम थोड़े ऐसे ही हैं दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ। ये जो बहुधान्यक है उसी से करप्टेड है भादनकाज, इनको किसने हराया, ये वर्णन मिलता है बिजोलिया अभिलेख में। इनको हराया है जो विग्रह राज, ये आप नोट कर सकते हैं। इस प्रकार के क्वेश्चन दोस्तों आ चुके हैं, इसलिए हम इनको डिस्कस कर रहे हैं। जो मैंने आपको पहले भी बताया कि तोमरों का शासन Haryana से किसने ख़त्म कर दिया, तो चहमानों ने Haryana से तोमरों का शासन ख़त्म कर दिया। ये क्वेश्चन जो पालम बावली अभिलेख से संबंधित क्वेश्चन है वो क्वेश्चन आ चुका है दोस्तों, इसलिए हम इस टाइप के जो क्वेश्चन है उनको डिस्कस कर रहे हैं। तो जो यहाँ पर जो बिजोलिया अभिलेख है इसमें विग्रहराज के बारे में वर्णन है कि इन्होंने बादनकाज को हराया और जो दिल्ली और हांसी पर अपना कब्जा कर लिया। तो ये वर्णन अगर आपसे ये पूछा जाए कि हांसी पर विग्रहराज ने विजय पाई, ये वर्णन किस अभिलेख में मिलता है, तो विग्रहराज हांसी और दिल्ली, दिल्ली और हांसी पर अपना कब्जा किया, इनके राजाओं को हराकर। ये वर्णन मिलता है दोस्तों बिजोलिया अभिलेख में। इसके बाद जो बादनकाज हम बात कर रहे थे, जो बादनकाज है जो बहुधान्यक से ही बना है, तो जो बहुधान्यक है प्रदेश उसके बारे में भी एक क्वेश्चन आ चुका है, उसको हम डिस्कस करेंगे। ये क्वेश्चन ये आया है दोस्तों कि जो योद्धे हैं, योद्धेज, योद्धे, इनकी राजधानी जब ये शासक करते थे Haryana पर, तो इनकी राजधानी कौन सी थी? महाभारत में जो वर्णन मिलता है बहुधान्यक का, तो इनकी राजधानी रोहतक। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, नोट कर लीजिए आप। इसके बाद नेक्स्ट है ये क्वेश्चन, ये आपने कई बार पढ़ा भी होगा, टोपरा जो अभिलेख है वो और जो दिल्ली शिवालिक अभिलेख है इसी से संबंधित, ये दो अभिलेख हैं दोस्तों, टोपरा और दिल्ली और शिवालिक। इसमें क्या वर्णन मिलता है? अब तक आपने ये पढ़ा होगा कि ये अंबाला से मिला है और एक राजा, आपको ये कमेंट करके आप बताएं, सॉरी हमें आपको बताना है कि जो टोपरा अभिलेख है उसको अंबाला से दिल्ली कौन लेकर गया, ये क्वेश्चन आप हमें कमेंट करके बताइए। तो जो हम बात कर रहे थे टोपरा अभिलेख की, इसमें क्या वर्णन मिलता है कि Haryana है इसको एक भाग बना दिया गया, जो चौहान जो शासन था उसका किसके द्वारा, विग्रहराज के द्वारा, इसमें ये वर्णन मिलता है। जो Haryana है उसको चहमानों के अंतर्गत लेकर कौन आया, तो ये है दोस्तों विग्रहराज। टोपरा अभिलेख में ये वर्णन हमें मिलता है। इसके बाद जो लास्ट है आज का हम पढ़ेंगे, जो हांसी अभिलेख है, इसमें क्या वर्णन मिलता है? तो आपको ये इनका पृथ्वीराज जो तृतीय नहीं, जो सेकंड हुए हैं पृथ्वीराज द्वितीय, इन्होंने पिंजौर या जिसको वर्णन मिलता है पंचपुरा के राजा को हराया। या आपसे अगर ये क्वेश्चन पूछा जाए कि पृथ्वीराज द्वितीय ने पंचपुर के राजा को हराया, यह वर्णन हमें किस अभिलेख में मिलता है? हांसी अभिलेख, टोपरा अभिलेख, बिजोलिया अभिलेख, कोई भी चार अभिलेख आपको ऑप्शंस में मिल जाते हैं। तो आपको इसका आंसर करना है हांसी अभिलेख, जो कि इसका राइट आंसर होगा। दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा ये कमेंट करके हमें बताएं, और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए।
और आपके जो फ्रेंड्स हैं उनको भी आप बताइए हमारे चैनल के बारे में, हम आपको किस प्रकार के वीडियोस प्रोवाइड करवाते हैं वो आपको उनको बताएंगे तो ज़रूर ही वो भी हमारे चैनल के ऊपर आएंगे, देखेंगे हमारे वीडियोज़, उनको भी ज़रूर ही पसंद आएंगे। तो जो हमारे चैनल के बारे में अपने दोस्तों को बताएं, अगर आपको वीडियोज़ पसंद आते हैं तो शेयर करें और लाइक करें, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके हमें बताएं। इसी प्रकार के और भी इंटरेस्टिंग वीडियोज़ आपके लिए लेकर आते रहेंगे दोस्तों, इसलिए चैनल को ज़रूर ही सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.